Hello friends, welcome to our channel Future Online Classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे deled 2nd year से जुड़े पेपर S_5 के ऊपर बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे S_5 paper के इकाई 2 को हम लोग देखेंगे, जिसमें हम लोग को पढ़ना है खेल और खेलकूद के बारे में जानना है। ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहे और वीडियो को ध्यान से देखें। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस यूनिट में कि खेल क्या होता है। ये आपका पहला पॉइंट है। तो खेल यह शब्द ही एक प्रकार का आनंद है। जो खेल शब्द ही है वह सुनकर ही क्या होता है, हम लोग के मन में आनंद जागृत हो जाता है। वे सभी कार्य जिसे हम रुचिपूर्वक अपने मन से स्वतंत्र रूप से करते हैं, जिसे हमें आनंद मिलता है, खेल कहलाता है। यानी जो खेल शब्द है, क्या है, खेल शब्द हम लोग सुनते ही क्या होता है, हम लोग के मन में आनंद क्या होता है, जागृत हो जाता है। वे सभी कार्य जिसे हम क्या करते हैं, रुचिपूर्वक अपने मन से स्वतंत्र रूप से करते हैं और जिससे क्या होता है, हमें आनंद मिलता है, वह क्या कहलाता है, आपका खेल कहलाता है। नेक्स्ट आगे इसमें है, खेल वह है जो खाली समय में अपने पसंद से खेलते हैं। खेल क्या है, खेल वह है जो हम लोग अपने खाली समय में अपने पसंद के अनुसार खेलते हैं। यह वह क्रिया है जो अपने आप में स्वतंत्र, उद्देश्यहीन और आनंदपूर्ण होती है। यानी जो खेल क्या है, खेल एक ऐसी क्रिया है जिससे क्या होता है, हम लोग अपने स्वतंत्र रूप से, उद्देश्यहीन और आनंद रूप से क्या करते हैं, खेलते हैं। तो खेल क्या है, एक स्वतंत्र रूप से खेलने वाला खेल है जिससे हमें क्या मिलता है, आनंद की प्राप्ति होती है। आगे देखते हैं मनोवैज्ञानिक के द्वारा खेल की कुछ परिभाषाएं हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं गुलिक के अनुसार। किन के अनुसार, गुलिक के अनुसार खेल वह क्रिया है जिसे हम अपनी इच्छा से करते हैं। खेल क्या है, खेल वह क्रिया है जिसे हम लोग अपनी इच्छा से करते हैं। नेक्स्ट मनोवैज्ञानिक है काल्डवेल। काल्डवेल कुक के अनुसार क्या है, खेल को शिक्षा का महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। खेल को शिक्षा का महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। किनके अनुसार, काल्डवेल कुक के अनुसार। आगे हम लोग देखते हैं खेल की विशेषताएं क्या-क्या होती है। क्या हम लोग का पॉइंट्स, खेल की विशेषताएं। तो खेल आनंददायी होता है। खेल क्या होता है, स्वतंत्र होता है। खेल वास्तविक जीवन में महत्वपूर्ण होता है। खेल स्वप्रेरित तथा स्वनिर्देशित होता है। खेल में प्रक्रिया महत्वपूर्ण होती है, न कि परिणाम। नेक्स्ट आपका है खेल कल्पनाशील और सृजनात्मक होते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चे चंचल बनते हैं, यानी कि खेल द्वारा क्या होता है, बच्चे चंचल बनते हैं, बच्चों में स्फूर्ति आती है, बच्चों के लिए प्रेरणा का क्या है, स्रोत है। खेल क्या है, बच्चों के लिए प्रेरणा का एक स्रोत है। तो क्या है आपके खेल की विशेषताएं हैं। खेल से क्या होता है, बच्चों को आनंद मिलता है। खेल कैसा होता है, स्वतंत्र होता है। खेल क्या होता है, वास्तविक जीवन में महत्वपूर्ण होता है। खेल से बच्चे क्या होते हैं, स्वप्रेरित होते हैं, यानी कि मोटिवेट होते हैं और स्वनिर्देशित होते हैं। खेल में क्या होता है, बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारी प्रक्रिया के बारे में जानते हैं, कल्पनाशील और क्या होते हैं बच्चे, क्रिएटिविटी होते हैं। बच्चे क्या होते हैं, चंचल बनते हैं, स्फूर्ति उनमें आती है और लास्ट में क्या होता है, बच्चों के अंदर क्या होता है, प्रेरणा का भी जागृत होता है। तो ये सब क्या होता है, आपके खेल की विशेषताएं होते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं हम लोग का पॉइंट है खेल के विभिन्न प्रकार।
खेल के बहुत सारे प्रकार होते हैं। आपका पहला कौन सा है? रचनात्मक खेल। इस खेल में मिट्टी का खिलौना बनाना, लकड़ी का घर बनाना आदि इसके माध्यम से कल्पना का विकास होता है। यानी कि वैसा खेल जिसमें बच्चे क्या करते हैं, मिट्टी का खिलौना बनाते हैं, लकड़ी के घर बनाते हैं, वह कैसा खेल कहलाएगा आपका? रचनात्मक खेल कहलाएगा। यानी बच्चे अपने रक्षा के रचना के अनुसार क्या करते हैं, खेल को नया नया ढंग से खेलने का प्रयास करते हैं, तो क्या कहलाएगा आपका? रचनात्मक खेल कहलाएगा। नेक्स्ट आपका है कल्पनात्मक खेल। किसी भी प्रकार का अभिनय करना, जैसे नेता का, अभिनेता का आदि का, इस खेल से क्या होता है, बच्चे का कल्पना का विकास होता है। नेक्स्ट आपका है तीसरा नियमबद्ध खेल। क्या है तीसरा आपका? नियमबद्ध खेल। किसी भी प्रकार का खेल जो एक नियम द्वारा खेला जाता हो, क्या कहलाएगा आपका? नियमबद्ध खेल कहलाएगा। जैसे एग्जाम्पल में देखें तो क्रिकेट हो गया, क्रिकेट में बहुत सारे नियम बने हुए हैं। नेक्स्ट आपका कबड्डी हो गया, हॉकी हो गया, ये सब कैसा खेल है आपका? नियमबद्ध खेल है। इसमें क्या है कि सभी गेम में क्या है, इस सब में आपको नियम लागू होते हैं, कितने देर का खेल होगा, कितने खिलाड़ी खेलेंगे, मतलब किस तरह खिलाड़ी को आउट किया जाएगा, किस तरह खिलाड़ी को इन किया जाएगा, यानी कि ये सब कैसे होता है कि नियम के अनुसार चलता है, तो क्या कहलाएगा आपका? नियमबद्ध खेल कहलाएगा। नियमबद्ध खेल से संवेगात्मक विकास होता है। जो आपका नियमबद्ध खेल है उससे क्या होता है, बच्चों के अंदर संवेगात्मक विकास डेवलप होता है। आगे देखते हैं हम लोग, आगे हम लोग का है सृजनात्मक खेल। इस प्रकार के खेल द्वारा कुछ नई बातों का विचार का विकास किया जाता है। यानी कि जो आपका सृजनात्मक खेल है उससे क्या होता है, बच्चों के अंदर नई बातों का विचार का क्या होता है, विकास होता है। नेक्स्ट आपका है खोजी खेल। क्या है आपका? खोजी खेल। खेल को अपने आनंद या रुचि द्वारा नवीन खेल खोजना जिसका नियम खुद से ही बनाया जाता हो, क्या कहलाता है आपका? खोजी खेल कहलाता है। यानी कि वैसा खेल जो बच्चे अपने नवीन तकनीकों का प्रयोग करके खोजते हैं और खुद का एक नियम बना के खेलते हैं, वह क्या कहलाएगा आपका? खोजी खेल कहलाएगा। तो ये आपके खेल के बहुत सारे प्रकार हो गए। आगे हम लोग देखते हैं खेल के माध्यम से बच्चों में निम्न प्रकार का विकास होता है। खेल के माध्यम से क्या होता है, बच्चों में बहुत तरह के विकास होते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं? तो खेल के माध्यम से शारीरिक विकास होता है, बच्चों का मानसिक एवं बौद्धिक विकास खेल के द्वारा होता है, सबके साथ खेलने से बच्चों का क्या होता है, सामाजिक विकास होता है, नैतिक विकास भी क्या होता है, खेल के द्वारा बच्चों को होता है। और लास्ट क्या आपका है, खेल के माध्यम से शिक्षा का भी विकास होता है। तो खेल क्या है, खेल एक प्रकार का ऐसा मतलब माध्यम है जिसके द्वारा क्या होता है, बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। यानी कि सामाजिक विकास, शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास, मानसिक विकास, यानी कि सभी तरह का विकास कैसे होता है बच्चों को, खेल के द्वारा ही होता है। तो खेल बच्चे के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और हर बच्चे को खेलने के लिए हमें क्या करना है, स्वतंत्रता देना है ताकि बच्चे अच्छे से खेले और अपने आप को हमेशा फिट रखे, फिट महसूस करे।
आगे देखते हैं हम लोग, खेल के विकास को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक होते हैं। तो आपका पहला क्या है, स्वास्थ्य। जिन बच्चों का शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होता है वह बच्चा हर प्रकार से अधिक क्रियाशील होते हैं। यानी कि वैसा बच्चा जिसका शारीरिक स्वास्थ्य क्या होता है, अच्छा होता है, वो बच्चा क्या होता है, हर प्रकार से क्या होता है, क्रियाशील होता है। यानी कि सारे कामों को करने के लिए क्या होता है, हमेशा वो एक्टिव रहता है, तत्पर रहता है। तो बच्चे के जीवन में स्वास्थ्य क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। खासकर खेल के लिए स्वस्थ रहना काफ़ी जरूरी है। बच्चे स्वस्थ रहेंगे तो अच्छे से खेलेंगे, अपने क्रियाशील को काफ़ी डेवलप कर सकते हैं और सारी चीज़ों को आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है लिंग। एक आयु के बाद अर्थात बाल्यावस्था के बाद सामान्यतः बालक बालिकाओं का खेल अलग-अलग हो जाता है, जो उनकी रुचि को प्रभावित करता है। यानी कि लिंग क्या करते हैं, खेल को प्रभावित करते हैं। यानी कि बच्चा जब छोटे होते क्या करते हैं, यानी कि लड़का लड़की क्या करते हैं, साथ में खेलते हैं। यानी कि जो भी होते हैं घर में क्या होता है, सब कुछ साथ में खेलते हैं, अपने आस पड़ोस में भी सभी को क्या साथ में खेलते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चा का एज बढ़ते जाता है वैसे वैसे क्या होता है, खेलों का हम लोग बांट देते हैं कि ये गर्ल्स के लिए खेल है, ये बॉयज़ के लिए खेल है। इससे क्या होता है, बच्चों की रुचि को क्या होता है, प्रभावित होता है। यानी कि लिंग के आधार पर खेल को बांटना क्या है, गलत बात है। हर खेल कोई भी खेल सकता है, वो गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, तो खेल को मतलब बांटना नहीं चाहिए, सभी को एक साथ खेलने का मौका देना चाहिए। नेक्स्ट आपका पॉइंट है आयु। क्या आपका पॉइंट, आयु यानी कि एज। बचपन में सभी बच्चे एक साथ खेलना क्या करते हैं, पसंद करते हैं एवं अपने घर के आसपास खेलते हैं, परंतु एक आयु के बाद वे अपने समूह के साथ खेलना पसंद करते हैं। यानी कि जब बच्चा छोटे होते क्या करते हैं, साथ में खेलते हैं, लेकिन जैसे जैसे बच्चे का एज बढ़ते जाता है क्या करते हैं, बच्चे अपने अपने समूह खोज लेते हैं, अपने फ्रेंड सर्किल में चले जाते हैं, वहाँ भी खेलना क्या करते हैं, चालू कर देते हैं। तो बच्चे का एज भी क्या करते हैं, प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है वातावरण। खेलने के लिए पर्याप्त जगह का होना क्या है, अनिवार्य है, क्योंकि शारीरिक विकास के लिए खुले मैदान में खेलना काफ़ी आवश्यक है। यानी कि बच्चे का जो फिजिकल डेवलपमेंट अच्छे से हो सके उसके लिए क्या करना होगा, बच्चों को खुले मैदान में खेलना होगा, ताकि बच्चे सही ढंग से खेल सके और अपने क्रियात्मक ढंग को क्या कर सके, विकास कर सके। तो वातावरण का होना काफ़ी ज़रूरी है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है समय। क्या आपका पॉइंट नेक्स्ट, समय। खेल के लिए उचित समय होता है। बच्चे किसी भी समय नहीं खेल सकते, अर्थात उनका दिनचर्या भी इसी के अनुरूप होना चाहिए। यानी कि बच्चों को क्या करना होगा, खेल के लिए एक अलग समय बनाना होगा। खेल का खेल के लिए क्या करना होगा, बच्चों को सही समय पर खेलना होगा। ऐसा नहीं कि दिन भर आप पढ़ाई छोड़ के क्या करें, सिर्फ खेलते रहे, तो वैसे क्या हो जाएगा, आपका विकास सही ढंग से नहीं हो पाएगा। अगर बच्चा का सही विकास होना है तो बच्चों को क्या करना होगा, पढ़ाई के साथ साथ खेल के लिए भी समय निकालना होगा और सही से उसे अपने समय का क्या करना होगा, सदुपयोग करना होगा। नेक्स्ट आपका पॉइंट है खेल सामग्री। जिस प्रकार का संसाधन होता है बच्चों का खेल भी उसी प्रकार का होता है। यानी कि जैसे बच्चे होते हैं अपने आप घर में, समाज में, जैसे जैसे बच्चे खेलते हैं, बच्चों को क्या करना है, संसाधन भी उपलब्ध कराना है। अगर हम लोग जैसा संसाधन बच्चों को देंगे उसका खेल भी वैसा ही डेवलप होगा। अर्थात खेल सामग्री का होना काफ़ी आवश्यक है। यानी बच्चों को खेल में अच्छा करवाना है तो हमें क्या करना होगा, बच्चों को खेल सामग्री काफ़ी मतलब उपलब्ध कराना होगा, सही ढंग से उपलब्ध उपलब्ध कराना होगा, ताकि बच्चे उसका यूज कर सके और अपने खेल को क्या कर सके, आगे बढ़ा सके। तो बच्चों के जीवन में खेल सामग्री होना काफ़ी ज़रूरी है ताकि वो अपने खेल को क्या कर सके, डेवलप कर सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है बच्चों के विविध खेल, यानी कि बच्चों के विविध कौन कौन सा खेल हो सकता है। आपका पहला है प्रयोगात्मक खेल। बच्चे एक नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, वे अपने अनुसार नए प्रकार का खेल खोजते हैं एवं प्रयोग करते हैं। यानी कि छोटे बच्चे कैसे होते हैं, एक तरह के वैज्ञानिक ही होते हैं। क्या करते हैं, खेल को क्या करते हैं, अपने अनुसार मतलब खोजते हैं और उसे क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। दूसरा आपका है स्वाभाविक खेल। ऐसा खेल जिसे बच्चे अपने रुचि एवं बिना किसी प्रकार के प्रतिबंध के खेलते हैं, वह क्या कहलाएगा आपका, स्वाभाविक खेल कहलाएगा। नेक्स्ट आपका है रचनात्मक खेल। खेल के माध्यम से कुछ विचार एवं नियम को खुद से बनाकर खेलना क्या कहलाएगा आपका, रचनात्मक खेल कहलाएगा। यानी कि बच्चे क्या करते हैं, खेल के माध्यम से क्या करते हैं, कुछ विचार एवं नियम को बनाते हैं और खुद से क्या करते हैं, खेलने का प्रयास करते हैं, तो वह वह क्या कहलाएगा आपका, रचनात्मक खेल कहलाएगा। नेक्स्ट आपका है दौड़ धूप खेल। इस प्रकार के खेल से बच्चों का शारीरिक विकास एवं गामक विकास होता है। दौड़ धूप खेल से क्या होता है, बच्चे का शारीरिक विकास होता है एवं गामक विकास होता है। जैसे दौड़ना, भागना, पकड़ना, लुका छिपी इत्यादि। ये सब कैसा खेल है आपका, दौड़ धूप वाला खेल है। इससे क्या होता है, बच्चे का शारीरिक विकास होता है और उसका गामक भी विकास होता है। नेक्स्ट आपका है मानसिक खेल। नाटक, अभिनय, शतरंज आदि प्रकार के खेल से बच्चों का बौद्धिक विकास होता है, जिससे बच्चे क्या होता है, मेंटल डेवलपमेंट देखने को मिलता है। बच्चे सही से सोच पाते हैं किसी भी कार्य के प्रति, तो बच्चे के लिए खेलना काफ़ी ज़रूरी है इस तरह का खेल। नेक्स्ट आपका है कल्पनात्मक खेल। नेक्स्ट क्या है आपका, कल्पनात्मक खेल। इस प्रकार का खेल जिसमें बच्चे कल्पना द्वारा खेलते हैं, जैसे गुड्डे गुड़ियों का खेल, क्या है वो आपका, कल्पनात्मक खेल है। नेक्स्ट आपका है सामूहिक खेल। एक प्रकार का समूह बनाकर खेलना जिससे उनमें सहभागिता का क्या हो जाए, भावना का विकास हो, जिसे जैसे क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल आदि। यानी कि वैसा खेल जिसमें क्या करते हैं हम लोग, समूह बना के खेलते हैं, उससे क्या होता है, बच्चों के अंदर सामूहिक खेल करने का क्या होता है, विकास होता है। उसमें क्या होता है, सहभागिता की भावना उत्पन्न होती है। जैसे क्रिकेट में क्या होता है, हम लोग मिल के खेलते हैं, दो टीमें आपस में खेलते हैं, मैच शुरू होने से पहले और मैच बंद होने के बाद क्या होता है, हम लोग आपस में मिलते हैं, तो उस तरह क्या होता है, हम लोग के सहयोग की भावना उत्पन्न होती है। तो ये आपके खेल के भी मतलब विभिन्न प्रकार हो गए। आगे हम लोग देखते हैं खेल के प्रकार। तो मुख्यतः खेल के प्रकार दो तरह के होते हैं, एक आपका इंडोर खे, इंडोर खेल हो गया, दूसरा क्या हो गया आपका आउटडोर खेल हो गया। यानी कि इंडोर गेम और नेक्स्ट क्या हो गया आपका आउटडोर गेम। ये खेल के मुख्य रूप से दो प्रकार होते हैं। या तो खेल हम लोग कहाँ पे खेलते हैं, घर के अंदर खेलते हैं, वो क्या कहलाएगा आपका इंडोर खेल कहलाएगा, यानी कि बंद कमरे में खेलते हैं, बंद कोर्ट में खेलते हैं, वो क्या कहलाएगा आपका इंडोर खेल कहलाएगा। और जो खुले मैदान में खेलते हैं वो क्या कहलाएगा आपका आउटडोर खेल कहलाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडोर खेल क्या होता है।
इंडोर खेल एक बंद वातावरण में खेले जाते हैं। जो आपका इंडोर खेल होता है क्या करते हैं हम लोग, बंद वातावरण में क्या करते हैं, खेलते हैं और उनमें कई खेल एक ही स्थान पर बैठकर खेले जाते हैं। जो आपका इंडोर गेम होता है क्या कैसा होता है, हम लोग बंद वातावरण में खेलते हैं और कैसे खेलते हैं हम लोग, एक ऐसा खेल इसमें ऐसा भी खेल शामिल होता है जिसे हम लोग क्या करते हैं, एक ही स्थान पर बैठ के खेलते हैं। जैसे कि लूडो हो गया, चेस हो गया, कैरम हो गया, ये सब कैसे खेलते हैं हम लोग, घर में खेलते हैं और एक ही स्थान पर खेलते हैं। इंडोर खेल घर या आंगन में खेले जाते हैं। जो आपका इंडोर खेल है कहाँ पे खेलते हैं हम लोग, घर में खेलते हैं या फिर आंगन में खेलते हैं या फिर बंद कोर्ट में खेलते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, इस खेल से हमारी मानसिक विकास क्या होती है, तेज होती है। जो आपका इंडोर खेल होता है उससे क्या होता है, बच्चों के अंदर मानसिक विकास क्या होता है, तेज होता है। जैसे देख सकते हैं कैरम, लूडो, शतरंज, ताश के खेल आदि, ये सब कैसा खेल है आपका, इंडोर खेल है। नेक्स्ट बात करें आउटडोर खेल। नेक्स्ट कौन सा खेल आपका, आउटडोर खेल। वैसा खेल जो घर से बाहर खेले जाते हैं वो क्या कहलाएंगे आपके, आउटडोर खेल कहलाएंगे। इसमें लिखा गया कि वैसा खेल जो घर से बाहर खुले मैदानों में खेले जाते हैं आउटडोर खेल कहलाते हैं। यानी कि वैसा खेल जो हम लोग घर से बाहर खेलते हैं खुले मैदान में, वह कैसा खेल होता है आपका, आउटडोर गेम होता है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें है, यह खेल हमारे शरीर को फिटनेस एवं तंदुरुस्ती बनाए रखता है। जो आपका आउटडोर गेम है उससे क्या होता है, बच्चों के अंदर फिटनेस लेवल अच्छा रहता है और क्या होता है, बच्चे हमेशा अपने आप को तंदुरुस्त महसूस करते हैं। जैसे क्रिकेट हो गया, हॉकी हो गया, फुटबॉल हो गया, वॉलीबॉल हो गया, आपका टेनिस हो गया और आपका बैडमिंटन हो गया। ये सब कैसा खेल है आपका, आउटडोर खेल है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है खेल एवं खेलकूद की अवधारणा। खेल एवं खेलकूद की क्या अवधारणा होती है, तो खेल सिर्फ खेल सिर्फ एक शारीरिक गतिविधि नहीं है। जो आपका खेल है सिर्फ एक शारीरिक गतिविधि नहीं है। जैसे योग में शरीर की उच्चतम उपलब्धि पर आप आत्म साक्षात्कार के सबसे पास होते हैं, वैसे ही खेल के चरम पर पहुंचकर खिलाड़ी समझता है कि वह यश, पैसे और निजी सुरक्षा के लिए नहीं, किसी ऐसे गौरव के लिए खेल रहा था जो धन या यश से कभी प्राप्त नहीं होता है। जो आपका खेल है एक सिर्फ शारीरिक गतिविधि नहीं है, इससे क्या होता है, बच्चों के अंदर क्या होता है, एक उच्चतम उपलब्धि का विकास होता है, अपने पहचान बना पाता है और साथ साथ ये सिर्फ पैसे के लिए नहीं खेलते हैं, वो लोग कुछ अपने मतलब इज्जत सम्मान के लिए भी खेलते हैं ताकि समाज में उनका क्या हो जाए, इज्जत हो जाए। तो खेल सिर्फ पैसे के लिए नहीं होता है, खेल अपने आप को फिट रखने के लिए, अपने नाम को कमाने के लिए और अपने मतलब दिखाने के लिए कि हाँ हमने ये क्षमता है, हमने ये चीज़ को दिखाया है। तो खेल सिर्फ पैसों के लिए नहीं होता है, यश प्राप्त करने के लिए नहीं होता है। खेल से क्या होता है, हम लोग अपने समाज को आगे बढ़ाते हैं, अपने सोच को बढ़ाते हैं, अपने मतलब विकास को दिखाते हैं कि हाँ हम इस खेल में क्या है अच्छा है और हम खेल को अच्छे ढंग से खेल सकते हैं, अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं, नाम रोशन कर सकते हैं, अपने समाज के लिए नाम रोशन कर सकते हैं। तो खेल किसी भी इंसान के लिए काफ़ी ज़रूरी है और वो खेल में अच्छा कर रहा है तो उससे क्या होता है, समाज का नाम रोशन होता है, देश का नाम रोशन होता है।
तो खेल सिर्फ पैसे का साधन नहीं है, खेल के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, कुछ यश भी प्राप्त करते हैं, लेकिन वो कैसा होता है, वो आपका पॉजिटिव की तरह होता है। कभी उस पर निगेटिव नहीं ले, कभी उस पर घमंड नहीं करे, हमेशा कैसे रहे, पॉजिटिव रहे कि हमने खेल के द्वारा इस चीज़ को अचीवमेंट किया है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आगे, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो, यानी किसी पॉइंट को हम लोग वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो खेल एक ऐसी खेल एक ऐसी आंतरिक इच्छा है जो हमारे व्यवहार को परिवर्तित करती है। खेल एक ऐसी आंतरिक इच्छा है जो हमारे व्यवहार को क्या करती है, परिवर्तित करती है। ऐसी शारीरिक क्रियाओं की ओर ले जाती है जिससे हमारी वृद्धि एवं विकास संभव होता है। खेल द्वारा क्या होता है, हमारे व्यवहार में परिवर्तन आता है, साथ ही साथ क्या होता है, आपके शारीरिक क्रियाओं को क्या होता है, वृद्धि एवं विकास में संभव हो पाता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, खेल में किसी व्यक्ति को तैयार करने अथवा प्रोत्साहन देने की आवश्यकता नहीं होती है। यानी खेल के लिए आप किसी व्यक्ति को तैयार नहीं कर सकते हैं ज़बरदस्ती, तथा उसे प्रोत्साहन देकर आप उसे खिलवाने के लिए क्या करते हैं, मजबूर नहीं कर सकते हैं। खेलने की इच्छा जब उसमें होगी तो वह हमेशा अपने आप से ही क्या करेगा, खेलना चालू कर देगा, अपनी इच्छा के अनुसार ही खेलना वो चालू कर देगा। किंतु वह अपनी आंतरिक इच्छा अनुसार उसमें भाग लेता है, इससे मानव को हर्ष एवं संतोष मिलता है। यानी कि जो बच्चे खुद से ही अपने इच्छा के अनुसार खेल में भाग लेते हैं, वो बच्चा क्या होगा, अपने आप को मतलब खुशी महसूस करेगा, उसे लगेगा कि हमने इस चीज़ में भाग लिया है, तो उससे क्या हो जाएगा, उसे संतोष भी मिलेगा और हमेशा खुशी भी मिलेगा। तो खेलने के लिए आप किसी को दबाव नहीं डाल सकते हैं। जब बच्चा की इच्छा होगा तो खुद ब खुद क्या होगा, खेलना चालू कर देगा और वो अपने हिसाब से खेलेगा, तो उसे क्या मिलेगा, खुशी भी मिलेगी और उसे अच्छा भी लगेगा। नेक्स्ट है पॉइंट, निक निकलस के अनुसार, किनके अनुसार, निक निकलस के अनुसार एक मनोवैज्ञानिक है, इन्होंने खेल की परिभाषा क्या दी है, कोई भी कार्य जो आंतरिक समय में प्रसन्नतापूर्वक किया जाए तथा जो जीवन के प्रति लगाव उत्पन्न करे खेल कहलाता है। यानी कि कोई भी कार्य जो अतिरिक्त समय में प्रसन्नतापूर्वक किया जाए तथा जो जीवन के लिए क्या हो जाए, प्रति लगाव उत्पन्न करे, क्या कहलाता है, वो आपका खेल कहलाता है। अब हम बात करेंगे खेल एवं खेलकूद का महत्व के ऊपर बात करेंगे, यानी खेल एवं खेलकूद का क्या महत्व है हमारे जीवन में। तो खेल एवं खेलकूद के द्वारा बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। खेल द्वारा क्या होता है, बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। खेलों में भाग लेने से शरीर स्वस्थ रहता है। जीवन में जितना पढ़ाई का महत्व है उतना ही खेलकूद का भी महत्व है। यानी पहले क्या था, पहले खेलने के लिए बच्चों क्या करते थे, हम लोग गार्जियन के रूप में मना करते थे, लेकिन अब क्या है, अब खेल की भी क्या हो, क्या हो चुकी है, खेल भी काफ़ी अच्छा आगे बढ़ चुका है, खेल में भी काफ़ी स्कोप है। तो बच्चों अगर खेलने में इंटरेस्ट है तो बच्चों को खेलने के लिए हमेशा स्वतंत्रता प्रदान करे ताकि वो बच्चा खेल के माध्यम से अपने जीवन में आगे बढ़ सके। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, जब बच्चे खेलने में रुचि लेता है तो उसकी पाचन शक्ति बढ़ती है और उसे भूख भी लगती है। यानी कोई बच्चा जब खेलने में रुचि लेने लगता है तो उसे क्या होता है, पाचन शक्ति बढ़ता है और क्या होता है, उसे भूख भी ज़्यादा लगती है। तो उसके शारीरिक मेहनत के कारण क्या होता है, बच्चों को ज़्यादा भूख लगती है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है पांचवा, यदि <clears throat> यदि बच्चे प्रसन्न और स्वस्थ रहेंगे तो पढ़ाई में भी मन लगेगा। यानी कोई बच्चा प्रसन्न रहेगा, स्वस्थ रहेगा खेल के द्वारा तो उसे पढ़ाई में भी क्या होगा, मन लगेगा। खेल के अंतर्गत शरीर बहुत अधिक परिश्रम करता है, परिणाम स्वरूप अधिक मात्रा में ऑक्सीजन शरीर के अंदर जाती है। खेल के अंतर्गत क्या होता है, शरीर क्या होता है, अधिक परिश्रम करता है तो बच्चों के अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा क्या होती है, शरीर में काफ़ी तेज़ी से जाती है। नेक्स्ट का पॉइंट है, खेलों में भाग लेने से शरीर स्वस्थ रहता है और हमारे मन का तनाव क्या होता है, दूर होता है। तो खेलना काफ़ी ज़रूरी है। खेल तन और मन को शांति देता है। खेल क्या करता है, तन और मन को शांति देता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, सामाजिक कौशल का विकास होता है। खेल द्वारा क्या होता है, बच्चों के अंदर सामाजिक कौशल का विकास होता है। बच्चा प्रतियोगी भावना सीखता है, यानी खेल द्वारा क्या होता है, बच्चे के अंदर प्रतियोगी भावना उत्पन्न होती है। अब हम बात करेंगे खेल की बुनियादी आधार कौन कौन सा है, यानी खेल किस पे बेस्ड है। तो आपका पहला क्या है, आनंद, दूसरा क्या है, सुरक्षा, सबकी सहभागिता, और लास्ट क्या है आपका, अनुभव करके सीखना। यानी खेल द्वारा क्या होता है, हमें आनंद की अनुभूति होती है। खेल द्वारा क्या होता है, हम लोग सुरक्षा का ज्ञान प्राप्त करते हैं, कैसे गेम में सुरक्षित रहना है, कैसे अपने जीवन में इसका उपयोग करना है। नेक्स्ट क्या है, सबकी सहभागिता। खेल में क्या होता है, हम लोग मिलकर खेलते हैं, सबको सपोर्टिव नेचर के द्वारा क्या करते हैं, हम लोग डेवलप करते हैं, सपोर्टिव नेचर खेल के द्वारा उत्पन्न होती है, तो सबकी सहभागिता खेल में काफ़ी ज़रूरी है। अनुभव करके सीखना, और खेल हम लोग कैसे सीखते हैं, अनुभव करके सीखते हैं, यानी कि किसी को देख कर सीखते हैं, प्रैक्टिस के द्वारा सीखते हैं, बड़ों से सीखते हैं, कोच के द्वारा सीखते हैं, तो क्या कहलाएगा आपका, अनुभव करके सीखना। तो क्या आपके खेल के बुनियादी आधार है, आनंद, सुरक्षा, सबकी सहभागिता, अनुभव करके सीखना। अब हम बात करेंगे प्रारंभिक विद्यालय के विभिन्न खेलकूद तथा उनका आयोजन। किस पे बात करेंगे, प्रारंभिक विद्यालय के विभिन्न खेलकूद तथा उनका आयोजन। तो प्राथमिक स्तर पर निम्न खेलों का आयोजन बच्चों के लिए किया जाता है। आपका जो प्राथमिक स्तर होता है वन टू फाइव, उसमें बच्चों के खेलने के लिए कैसे कैसे गेम का हम लोग क्या कर सकते हैं, आयोजन कर सकते हैं। तो आपका पहला है चक्र बनाना, श्रृंखला बनाना, झूला झूलना या फिसलना, मुर्गा लड़ाई और रुमाल या टोपी वाला खेल। ये सब कैसा खेल है, ये सब छोटे बच्चों के लिए खेल है, जो अपने आसपास के बच्चे, छोटे बच्चे क्या करते हैं, स्कूल में खेलते हैं, चक्र बनाकर खेलते हैं, सर्कल बनाकर खेलते हैं, श्रृंखला बनाकर खेलते हैं, झूला झूलते हैं, उस पर फिसलते हैं। मुर्गा लड़ाई कहने का मतलब कि बच्चे क्या करते हैं, मुर्गा बन गए और उस पर मतलब आगे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, और जो बच्चा मतलब मुर्गा बनने में क्या हो जाएगा, असफल हो गया, तो उसे क्या करते हैं, दंडित के रूप में हम लोग क्या करते हैं, मतलब गेम के माध्यम से उसे क्या करते हैं, दंड करते हैं, फिर उसे चोर बनाते हैं, फिर उसे खेलने के लिए क्या करते हैं, प्रोत्साहित करते हैं। तो ये आपका नॉर्मल सा खेल है जो छोटे बच्चे अपने आसपास में घर पे खेलते हैं, स्कूल में भी खेलते हैं। रुमाल या टोपी डालना, यानी रुमाल के द्वारा बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे गेम को खेलते हैं। एक सर्कल बना लिए और सभी बच्चे बैठ गए और एक रुमाल ले लिए और उसमें से एक चोर बन गया, और क्या करते हैं, हम लोग रुमाल लेकर दौड़ते हैं और जिसके पीछे हम लोग रुमाल को गिरा दिए, फिर वो क्या हो गया, फिर वो रुमाल लेकर दौड़ना चालू, और उस बच्चे को पकड़ने के लिए क्या करेगा, कोशिश करेगा, और बच्चा नहीं पकड़ाया तो क्या करेगा, वो बच्चा उसके खाली स्थान पर जाकर बैठ जाएगा, फिर वो बच्चा मतलब खुद दौड़ेगा और फिर किसी के सामने फिर रुमाल गिरा देगा। तो इस तरह का खेल क्या होता है, रुमाल या टोपी वाला खेल होता है।
नेक्स्ट आपका हो गया बच्चों द्वारा रोजाना खेले जाने वाले स्थानीय खेल, यानी कि छोटे बच्चे द्वारा जो स्थानीय खेल कौन कौन से खेले जाते हैं, तो आपका रस्सी कूद हो गया, आपको पिट्टो हो गया, जो बचपन में हम लोग भी खेलते थे पिट्टो, छोटा सा पाँच छः क्या कर लिए हम लोग, एक टुकड़ा रख लिए मिट्टी का या फिर जो भी, और उस पर बॉल से मार के हम लोग कौन सा खेल खेलते थे, पिट्टो वाला खेल खेलते थे। नेक्स्ट आपका है मटकी फोड़, उसके बाद क्या लुकाउल है, लुका छिपी जो हम लोग खेलते थे, चोर सिपाही खेलते थे, और आपका कौन सा है छुपन छुपाई, और सातवां कौन सा आपका नदी पहाड़ यानी कि पहाड़ पानी वाला खेल। तो ये सब खेल क्या है, ये सब आपके बचपन वाले खेल है जो सभी कोई खेला है बचपन में, रस्सी कूदना, पिट्टो वाला खेल, मटकी फोड़, लुकाउल, चोर सिपाही, छुपन छुपाई और लास्ट के आपका पहाड़ पानी आदि भी बहुत सारे इसमें खेल आ सकते हैं। करंट फ्यूज, इस तरह का जो खेल हम लोग बचपन में खेलते थे वो कैसा कहलाएगा आपका स्थानीय खेल हो जाएगा, जो हम लोग अपने गाँव में आस पड़ोस में क्या करते हैं, सीखते हैं और उसे बचपन में काफ़ी हम लोग खेलते हैं, तो ये खेल के काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो ये खेल हम लोग कभी नहीं भूल सकते, क्योंकि इसने हम लोगों ने बचपन में इस खेल को सीखा है। आगे जाकर हम लोग आगे जाकर हम लोग क्रिकेट को सीखे हैं, हॉकी को सीखे हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग क्या सीखे हैं, स्थानीय खेल को ही सीखे हैं सबसे पहले। तो ये हमारे जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब हम बात करेंगे एथलेटिक्स क्या होता है। तो एथलेटिक्स शब्द यूनान भाषा के एथलान शब्द से लिया गया है। जो आपका एथलेटिक्स शब्द है यूनान भाषा के एथलान शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ क्या होता है, मुकाबला होता है। यानी कि जो आपका शब्द है एथलेटिक्स, उसका अर्थ क्या होता है, मुकाबला होता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, एथलेटिक्स में विभिन्न प्रकार की स्पर्धाएं समाहित की गई है, जिनमें विशेषतः दौड़, कूद, निशानेबाजी, भारोत्तोलन एवं अन्य मुख्य खेलों की कुछ प्रतियोगिताएं इसमें क्या होती है, शामिल होती है। जो आपका एथलेटिक्स है उसमें क्या होता है, आपका दौड़ होता है, रस्सी कूद होता है, निशानेबाजी होता है, भारोत्तोलन होता है, निशानेबाजी होता है, भाला फेंक होता है, ये सब क्या होता है आपका वेट लिफ्टिंग होता है, ये सब कैसा खेल है आपका एथलेटिक्स में शामिल है। आगे हम बात करते हैं एथलेटिक्स के नियम के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें आपका पहला पॉइंट्स है, एथलेटिक्स प्रतियोगिता में कोई भी खिलाड़ी नशीली पदार्थ या दवाइयों का प्रयोग करके भाग नहीं ले सकता है। यानी जो आपका एथलेटिक्स का गेम होता है उसमें कोई भी खिलाड़ी नशीली पदार्थ और दवाई का प्रयोग करके भाग नहीं ले सकता है। जो खिलाड़ी अन्य खिलाड़ियों के लिए किसी प्रकार का बाधा उत्पन्न करता है उसे अयोग्य ठहराया जा सकता है। यानी इस गेम में क्या होता है, कोई भी खिलाड़ी अगर किसी खिलाड़ी को बाधा उत्पन्न कर रहा है तो उस खिलाड़ी को क्या करना है, अयोग्य ठहराया जाता है, उसे दोषित पाया जाता है, उसे गेम से बाहर कर दिया जाता है। अपनी इच्छा से ट्रैक को छोड़ने वाले एथलीट दोबारा उसी स्पर्धा में भाग नहीं ले सकते हैं। यानी इस गेम में अगर आप ट्रैक पे चले गए हैं और ट्रैक से वापस आ गए हैं और फिर जाना चाहते हैं तो कैसा होगा, आपको नहीं जाने का अलाव मिलेगा, आप नहीं जा सकते हैं फिर से, आपको एक ही बार मौका मिलेगा। अगर आप एक बार गए तो आपको दौड़ना है या फिर वापस आना है तो वापस आ सकते हैं, फिर उसके बाद आपको दोबारा मौका नहीं मिलेगा। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, एथलेटिक्स की प्रत्येक प्रतियोगिता से संबंधित नियमों का अनुपालन नहीं करने पर उसे निष्कासित कर दिया जाता है। यानी कि जो गेम होता है एथलेटिक्स का, उसमें बहुत सारे नियम बनते हैं और खिलाड़ी के रूप में अगर आप उस नियम को पालन नहीं कर रहे हैं और अगर आप दोषी पकड़े जाते हैं तो आपको क्या कर दिया जाएगा, गेम से बाहर कर दिया जाएगा। तो एथलेटिक्स बनने के लिए काफ़ी ध्यान रखना होगा, आपको सारे नियमों का पालन करना होगा ताकि आप अपने कार्यों को सफलता में प्राप्त कर सकें। नेक्स्ट आपका पॉइंट है जिम्नास्टिक। क्या है आपका पॉइंट्स? जिम्नास्टिक। तो जिम्नास्टिक ऐसा खेल है जिसमें शरीर के समस्त अंगों का व्यायाम होता है। जिम्नास्टिक कैसा खेल है? एक ऐसा खेल है जिसमें क्या होता है, शरीर के समस्त अंगों का व्यायाम होता है। यह खेल अत्यंत प्राचीन है। इससे खिलाड़ी की मांसपेशियों का क्या होता है, गठन होता है, शरीर का संतुलन, फुर्ती, तेजी से दमखम आदि क्या होता है, गुण पैदा होता है। यानी कि जो जिम्नास्टिक आपका खेल है, कैसा खेल है, शरीर के समस्त अंगों का क्या होता है, इसमें व्यायाम होता है। यह खेल अत्यंत क्या है, प्राचीन है। इससे खेलने की मांसपेशियों का क्या होता है, गठन होता है, शरीर का संतुलन बनता है, फुर्ती आती है, तेजी आती है और क्या होता है, आपके दमखम भी आपको देखने को मिलता है। भारत में सन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारतीय जिम्नास्टिक संघ की स्थापना की गई। भारत में कब? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारतीय जिम्नास्टिक संघ की स्थापना की गई। वर्ष उन्नीस सौ बावन के ओलंपिक खेलों में भारत ने पहली बार भाग लिया था। यानी कि भारत क्या किया था, जब उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक खेल हुआ था उसमें क्या कहते हैं, पहली बार भाग लिया था जिम्नास्टिक, उस गेम में पहली बार भारत की तरफ से कोई खेलने गया था। नेक्स्ट आपका पॉइंट है आउटडोर गेम। अब हम बात कर लेते हैं आउटडोर गेम के ऊपर, कुछ चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि football, hockey, badminton, kabaddi, kho kho, ये सब कैसा खेल आपका आउटडोर गेम है। तो आपके एग्जाम में ये सब आते हैं कि पांच विभिन्न आउटडोर गेमों के बारे में चर्चा करें, तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फुटबॉल के ऊपर। तो फुटबॉल एक ऐसा खेल है जिसमें बॉल को पैर से ठोकर मारकर खेला जाता है। फुटबॉल कैसा खेल है जिसमें क्या करते हैं हम लोग, बॉल को पैर से ठोकर मारकर खेलते हैं। दो प्रतिद्वंदी टीमों के मध्य खेला जाने वाला यह खेल है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, आउटडोर गेम बोलते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, खेल में भाग लेने वाली दोनों टीमों के ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी खेल का हिस्सा होते हैं। फुटबॉल के दोनों टीमों में कितने खिलाड़ी होते हैं, ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी क्या क्या होते हैं, दोनों में होते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार खेल की अवधि नब्बे मिनट होती है। जो आपका फुटबॉल का गेम है कितने मिनट का होता है, नब्बे मिनट का गेम होता है, जिन्हें पैंतालीस पैंतालीस मिनट की दो मध्यांतर में विभाजित कर कर खेला जाता है। जो आपका नब्बे मिनट का अवधि होता है उसमें क्या करते हैं हम लोग, पैंतालीस मिनट के बाद एक थोड़ा क्या होता है, रिसेस होता है, यानी कि छोटा सा एक लंच ब्रेक होता है, फिर उसके बाद पैंतालीस मिनट का फिर एक बार ब्रेक होता है, यानी कि पैंतालीस पैंतालीस मिनट क्या करते हैं, दो खेमों में बांटकर हम लोग इस गेम को खेलते हैं। फुटबॉल का जन्म इंग्लैंड में माना जाता है, इंग्लैंड देश को कहा जाता है। फुटबॉल विश्व कप कब हुआ था, उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था। एशियाई खेल में फुटबॉल को शामिल कब किया गया था, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे अब हॉकी के ऊपर।
हॉकी एक ऐसा खेल है जिसमें दो टीमें लकड़ी या कठोर धातु या फाइबर से बनी विशेष लाठी की सहायता से रबर या कठोर प्लास्टिक की गेंद को अपनी विरोधी टीम के नेट या गोल में क्या करता है, डालने की कोशिश करता है। जो आपका हॉकी खेल है कैसा खेल है, दो टीमों के बीच खेला जाता है। इसमें क्या होता है, लकड़ी का कठोर एक ऐसा धातु या फाइबर से बनी विशेष लाठी का इस्तेमाल करते हैं और इस लाठी की सहायता से क्या करते हैं हम लोग, जो रबर या प्लास्टिक का जो गेंद होता है उसको क्या करते हैं हम लोग, विरोधी टीम के नेट के सामने क्या करते हैं या फिर गोल में क्या करते हैं, हमेशा भेजने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट का पॉइंट है, आधुनिक हॉकी का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है। किसे माना जाता है? आधुनिक हॉकी का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है, जहां प्रथम अंतर्राष्ट्रीय मैच 26 जनवरी अठारह सौ चौरानवे ईस्वी को हुआ था, चेल्स एवं आयरलैंड के बीच हुआ था। जो आपका प्रथम अंतर्राष्ट्रीय मैच हॉकी का कब हुआ था? 26 जनवरी अठारह सौ चौरानवे को हुआ था, चेल्स एवं आयरलैंड के बीच में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें है, हॉकी का खेल सन 1908 ईस्वी में ओलंपिक में शामिल किया गया। ओलंपिक में कब शामिल किया गया इस खेल को? 1908 ईस्वी में किया गया तथा पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक इंग्लैंड ने जीता। और आपके हॉकी खिलाड़ी में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक टीम में। अब हम बात करेंगे बैडमिंटन के ऊपर। बैडमिंटन रैकेट से खेले जाने वाला क्या है, खेल है जो दो विरोधी खिलाड़ियों या दो विरोधी युगल यानी कि जोड़ों के क्या होता है बीच में खेला जाता है, जिसमें क्या होता है एक आपका आयताकार नेट या कोर्ट में क्या होता है आमने सामने के रूप में खेलते हैं। जो आपका बैडमिंटन खेल है कैसा खेल है, इसमें क्या होता है आप एकल खेल सकते हैं यानी कि एक एक खिलाड़ी खेल सकते हैं या फिर दो जोड़ों में खेल सकते हैं, जिसमें क्या होता है एक नेट होता है और एक मतलब आयताकार कोर्ट होता है, जिसमें क्या होता है हम लोग आमने सामने जाकर खेलते हैं। इस खेल में खिलाड़ी अपनी रैकेट से शटल कॉक को मारकर अपने विरोधी पक्ष के कोर्ट के आधे हिस्से में गिराकर पॉइंट्स प्राप्त करते हैं। यानी कि बैडमिंटन खेल में क्या होता है, आप रैकेट से क्या करते हैं, शटल कॉक को मारकर विरोधी टीम के खिलाड़ी को क्या करते हैं, मतलब मात देते हैं, उससे क्या होता है आपको पॉइंट्स मिलता है। नेक्स्ट आपका है कबड्डी। कबड्डी मैच दो टीमों के बीच खेला जाता है। दोनों टीमों में कितने खिलाड़ी, सात सात खिलाड़ी होते हैं। कबड्डी भारत के सभी राज्यों में खेला जाता है। यह खेल काफ़ी लोकप्रिय है। पहले कबड्डी पुरुष ही खेलते थे, लेकिन अब महिलाएं भी खेलती है। भारत के अतिरिक्त यह खेल Nepal, Sri Lanka, Myanmar, Indonesia, Thailand आदि में क्या होता है, खेला जाता है। आगे हम बात करेंगे क्रिकेट के ऊपर। तो क्रिकेट एक बल्ले और गेंद, क्रिकेट एक बल्ले और गेंद का दलीय खेल है जिसकी शुरुआत दक्षिणी इंग्लैंड में हुई थी। एक क्रिकेट टीम में एक कप्तान सहित ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। क्रिकेट के पितामह किन्हें बोलते हैं हम लोग? डॉक्टर डब्ल्यू सी ग्रेस को बोलते हैं, जिनका जन्म कब हुआ था? अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, मृत्यु कब हुई थी? उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। आगे हम लोग बात करेंगे पंद्रह मार्च 1877 को इंग्लैंड क्रिकेट का पहला टेस्ट क्रिकेट खेला गया। पंद्रह मार्च 1877 में क्रिकेट का पहला टेस्ट क्रिकेट खेला गया। यह मैच 19 मार्च तक खेला गया था। इससे पहले टेस्ट क्रिकेट मैच इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच क्या हुआ, सामने पहली बार उतरी थी। इसका शुभारंभ कब हुआ था? मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में, यानी कि एमसीजी में हुआ था। यानी क्रिकेट मैच का पहला मैच ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेला गया था। कहाँ पे आपका? एमसीजी यानी कि मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला गया था, जो कि अभी कहाँ पे है? आपका इंग्लैंड में है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, क्रिकेट में कुल बयालीस तरह के नियम होते हैं। क्रिकेट में कितने नियम होते हैं? बयालीस तरह के नियम होते हैं। क्रिकेट के जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है। क्रिकेट को हिंदी में गोलगट्टम, लकड़पट्टम, दे दनादन प्रतियोगिता कहा जाता है। क्रिकेट का पहला वर्ल्ड कप सात जून उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। क्रिकेट के भगवान किसे हम लोग बोलते हैं? सचिन तेंदुलकर को बोलते हैं, जो कि एक भारतीय मूल निवासी हैं। आगे हम बात करेंगे खो खो के ऊपर। किस पे बात करेंगे? खो खो एक गेम है जो कि आपका आउटडोर गेम है। खो खो भारत का लोकप्रिय खेल है। प्राचीन यह प्राचीन में यह खेल महाराष्ट्र राज्य में रथ पर खेला जाता था। जो आपका खो खो खेल है कैसा खेल है? प्राचीन खेल है, जो कि महाराष्ट्र राज्य में रथ पे खेला जाता था, जिसके कारण इसे एजेंडा के नाम से जाना जाता है। जिसके कारण इस खेल को क्या करते हैं हम लोग? एजेंडा के नाम से जानते हैं। भारत में खो खो से संबंधित संस्था खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया है। खो खो का क्रीड़ा क्षेत्र आयताकार होता है, यह सत्ताईस इंटू सोलह मीटर होता है। ये आपके खो खो के बारे में हो गए। अब हम बात करेंगे इंडोर गेम, यानी कि जो घर के अंदर खेलते हैं, आंगन में खेलते हैं या फिर बंद कोर्ट में खेलते हैं, वो क्या कहलाता है आपका? इंडोर गेम कहलाता है। जैसे कि आपका लूडो हो गया, सुडोको हो गया। तो सुडोको कैसा गेम है? एक अंक पहेली वाला गेम है। सुडोको आंकड़ों का खेल है, जिससे तर्क शक्ति क्या होता है? बढ़ता है। इस खेल का अंक पहेली भी क्या करते हैं हम लोग? प्रयोग में करते हैं। नेक्स्ट आपका है शतरंज। क्या आपका? शतरंज। शतरंज दो लोगों द्वारा छः प्रकार के बत्तीस मोहरों के साथ क्या करते हैं हम लोग? बिसात पर खेलते हैं। प्रत्येक प्रकार का मोहरा खास तरीके से बढ़ता है। खेल का लक्ष्य मात देना होता है, अर्थात विरोधी खिलाड़ी के बादशाह को क्या करना है हम लोग? उसे बंदी बनाने का प्रयास करते हैं। तो शतरंज कैसा खेल है? इसमें क्या होता है? छः प्रकार के बत्तीस मोहरों के साथ क्या करते हैं? खेलते हैं, जिसमें हम लोग क्या करते हैं? सामने वाली टीम के बादशाह को क्या करना है? अपने अपने मतलब बंदी बनाने का क्या करते हैं? प्रयास करते हैं। इससे क्या होता है? सोचने की क्षमता बढ़ती है, तर्क शक्ति का विकास होता है। तो शतरंज गेम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंडोर गेम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपका हो गया कैरम। ये भी कैसा गेम है आपका? इंडोर गेम है। अब हम बात करेंगे प्राथमिक उपचार क्या होता है। प्राथमिक उपचार क्या होता है? तो प्राथमिक उपचार व्यक्ति को अस्पताल ले जाने से पहले किया जाता है। जो आपका प्राथमिक उपचार है कैसा है? व्यक्ति को अस्पताल ले जाने से पहले जो उपचार हम लोग करते हैं वो क्या कहलाता है आपका? प्राथमिक उपचार कहलाता है। किसी भी घायल या बीमार व्यक्ति को अस्पताल तक पहुंचाने से पहले उसकी जान बचाने के लिए जो कुछ भी हम लोग करते हैं वो क्या कहलाएगा आपका? प्राथमिक उपचार कहलाएगा या फिर प्राथमिक चिकित्सा कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं प्राथमिक प्राथमिक उपचार के उद्देश्य क्या है।
तो जान बचाना, स्थिति बिगड़ने से क्या करना, बचाना, ठीक होने में मदद करना, रक्त स्राव को क्या करना, तुरंत ठीक करना, श्वसन और परिसंचरण को क्या करना, सही करना, व्यक्ति को सदमा लगने से पहले क्या करना, बचाना है एवं पहले से ही सदमे में है तो उसे क्या करना है, इलाज करना है। फ्रैक्चर या जोड़ हिलने की स्थिति में प्रभावित क्षेत्र को हिलने डुलने न देना, ये सब क्या है आपके प्राथमिक उपचार के उद्देश्य हैं। नेक्स्ट इसमें पॉइंट क्या है, आस, आसान प्रक्रियाओं और दवाओं से क्या करना, दर्द को ठीक करना, घायल व्यक्ति को जल्दी ठीक होने के लिए क्या करना, आश्वासन देना और उनका हौसला बढ़ाना। तो ये आपके क्या हो गए, ये सब आपके क्या हो गए, प्राथमिक उपचार के उद्देश्य हो गए। किसी भी तरह बच्चों को क्या करना है, इंसान को बचाना है प्राथमिक उपचार देकर। नेक्स्ट आपका पॉइंट है प्राथमिक उपचार का महत्व क्या क्या है। तो पहला पॉइंट इसमें है, लोगों को विभिन्न आपातकालीन स्थितियों के दौरान सहायता प्रदान करने की क्षमता प्रदान करना। दूसरा पॉइंट आपका है, प्राथमिक उपचार यह सुनिश्चित करने में सहायता करती है कि चिकित्सीय सहायता सही तरीके से दी गई है या नहीं। यानी कि अगर आपके पास प्राथमिक उपचार का नॉलेज है तो इससे पता क्या चलेगा कि जो भी हमें डॉक्टर चिकित्सीय सहायता किया है, क्या वह सही किया है कि नहीं किया है। तो इंसान के लिए प्राथमिक उपचार का जानकारी प्राप्त करना काफ़ी ज़रूरी है। तीसरा पॉइंट आपका है, प्राथमिक उपचार द्वारा क्या होता है, लोगों में स्वास्थ्य के प्रति जागरूक किया जा सकता है। यानी कि प्राथमिक उपचार द्वारा क्या कर सकते हैं, हम लोगों को स्वास्थ्य के प्रति क्या करते हैं, जागरूक कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है, प्राथमिक उपचार बॉक्स में क्या क्या सामग्री रहती है और क्या क्या रखना चाहिए जो कि इंसान को बचाने में सहायता करे। पहला आपका इसमें हो सकता है सेफ्टी पिन, चिमटी, कैंची, अलग अलग प्रकार या आकार का क्या करना है, उसमें चिपकाने के लिए टेप को रखना, पट्टी रखना, तिकोनी बैंडेज रखना, पतली पट्टियाँ रखना, पोंछने के लिए कपड़ा रखना, चिपकाने वाली टेप रखना, खांसी की दवा, बुखार की दवा, ये सब क्या है आपको प्राथमिक उपचार के बॉक्स में रहना चाहिए। नेक्स्ट इसमें पॉइंट है क्रीम रखना, उसके बाद क्या आपका पैरासीटामोल, एस्पिरिन, आइबू आइबुप्रोफेन, इस तरह का दवा क्या करना रखना है, जैसे दर्द निवारक दवा ये सब है, थर्मामीटर, सुई, मरहम पट्टी, लोशन, साबुन, disposal, syringe, O R S packet, Dettol, Savlon आदि। यानी कि जो भी आपके ये सब जो शामिल है पॉइंट, ये सब को कैसे रखना है, प्राथमिक उपचार बॉक्स में ये सब होना चाहिए ताकि किसी भी इंसान को जब जरूरत पड़े उससे हम लोग जल्दी से क्या कर सके, ट्रीटमेंट कर सके। तो प्राथमिक उपचार बॉक्स घर में रहना चाहिए, अपने आसपास के विद्यालय में आप देख सकते हैं, ये काफ़ी ज़रूरी है, ये प्रत्येक घर में रहना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि हर समय हम लोग डॉक्टर के यहाँ नहीं जा सकते हैं, कभी कभी छोटी मुसीबतें आती है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसे आसानी से घर पे ही ठीक करने का प्रयास कर सकते हैं। तो ये।